नमस्कार, मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ, कोई भी AD, किसी भी AD को, किसी भी AD को अगर parts बिल करेंगे तो डीएमएस में कैसे बिल करेंगे और दूसरे AD उसका GRN कैसे करेंगे डीएमएस में, या फिर कोई भी मेन डीलर अपने AD को ना देकर किसी दूसरे AD को अगर दे रहे हैं तो वो डीएमएस में कैसे बिल करेंगे और दूसरे मेन डीलर के जो ADs हैं वो parts का GRN कैसे करेंगे। उसके लिए यहाँ पर हमने दो अकाउंट हमने खोल रखा है, एक कुमार एक्सेसरीज के नाम पर और दूसरा अकाउंट खोला है हमने कुमार ऑटोमोबाइल के नाम पे, यानी दोनों अलग-अलग ADs हैं। एक कुमार एक्सेसरीज आपका ऑथराइज स्टॉकिस्ट है और कुमार ऑटोमोबाइल एक ADs है, तो वो अपने कुमार ऑटोमोबाइल को कैसे वो बिल करेंगे, उसके लिए आपको सबसे पहले कुमार ऑटोमोबाइल को या एएस को जो स्टॉकिस्ट है उसको parts में जाने के बाद में डायरेक्ट invoice जाना है। डायरेक्ट invoice में जाने के बाद में यहाँ पर क्रिएट करना है। क्रिएट करने के बाद में यहाँ पर कस्टमर डिटेल यहाँ पर क्लिक करेंगे और दो डॉट है उस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर कुमार ऑटो यहाँ पर डालेंगे और सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद में यहाँ पर जितने भी ऑल इंडिया कुमार ऑटोमोबाइल्स हैं वो सभी यहाँ पर दिखेंगे। आपको कस्टमर टाइप जो है, कस्टमर टाइप आपको parts को डीलर APS ही आपको सेलेक्ट करना है और एड्रेस आपको कंफर्म करना है कि कहीं वो एड्रेस जमुआ का ही है या फिर कहीं दूसरे का है, तो ये आपको यहाँ पर दिख जाएँगे। अगर मान लीजिए आपको यहाँ पर काउंटर कस्टमर को अगर देना है, यहाँ पर नाम नहीं आ रहे हैं, तो आप मास्टर कस्टमर मास्टर में जाकर क्रिएट करेंगे। क्रिएट करने के बाद में नाम, मोबाइल नंबर, एड्रेस, एरिया डालेंगे और सेव करेंगे। यहाँ रिफ्रेश करेंगे, यहाँ पर उसका नाम आ जाएगा काउंटर कस्टमर के लिए। अभी हम आपको बता रहे हैं कुमार ऑटोमोबाइल को हमको बिल करना है। क्लिक करके हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद में अब उसके बाद में पार्ट नंबर डालेंगे N F double three zero five zero two. मान लीजिए हमने एक इंजन फ्लश हमको बिल करना है। इंजन फ्लश मान लीजिए हंड्रेड पीस हमको बिल करना है। बिल करने के बाद में यहाँ पर ये पुराने स्टॉक, नए स्टॉक और एमआरपी, कम एमआरपी, ज़्यादा एमआरपी या रैक अलग, ये यहाँ पर शो करता है, इसलिए ये अलग-अलग है। तो यहाँ पर हंड्रेड पीस यहाँ पर डाल रहे हैं। उसके बाद में एक्सेप्ट करेंगे। एक्सेप्ट करने के बाद में अब यहाँ पर हम सेव करेंगे।
ओके करेंगे। उसके बाद में ये इन्होंने कुमार ऑटोमोबाइल को यानी एक AD को इन्होंने बिल किया। अब कुमार ऑटोमोबाइल के डीएमएस में हम जाएँगे और parts में जाएँगे। parts में जाने के बाद में सब नीचे स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद में यहाँ पर GRN को APS AMD AD यहाँ पर आपको दिखता है। उसके बाद में यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आपको पुराना invoice आपको यहाँ दिखेगा, पुराना GRN आपको यहाँ पर दिखेगा और नए के लिए आपको क्रिएट करना है। क्रिएट करने के बाद में आपको invoice नंबर नहीं पता होता है, इसलिए आप क्या करते हैं, सर्च करते हैं। सर्च करने के बाद में यहाँ पर आपको डेट वाइज से आपको सारा चीज आ जाते हैं। उसके बाद में यहाँ पर आप देखेंगे सीएल ऑटोमोबाइल का इनके जो मेन डीलर है वो भी बिल किए हुए हैं, वो भी यहाँ पर दिख रहा है। और इसको हम स्क्रॉल करके नीचे जाएँगे, सेकंड पेज में जाएँगे। अब यहाँ पर आपको दिख रहा है कि ये 24 तारीख का एक invoice कुमार एसेसरीज का यहाँ पर दिख रहा है। उसके बाद में यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर आपको लाइव दिखा रहे हैं GRN करने का, यानी यहाँ पर आपको दिख रहा है कि 100 पीस अब ये रिसीव कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर सेव करेंगे। जैसे ही सेव करेंगे इन्होंने GRN 100 पीस आप अपना वो कर लिए हैं। इसी हिसाब से आप GRN आपको ऑथराइज वेंडर से ही करना है और अदर वेंडर GRN आपको नहीं करना है। अदर वेंडर GRN अगर करते हैं तो ये कंपनी एक्सेप्ट नहीं करेगा। धन्यवाद।